हेलो दोस्तों, Gudiya little garden में आप सभी का स्वागत है। प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पूरा देखिएगा। इस वीडियो में हम जानेंगे कि कचड़े में हम पौधे कैसे ग्रो करें और जो मैंने कचड़े इकट्ठे किए थे वो कैसे डीकम्पोस्ट हो गए, कितने दिन में हुए हैं, इसी वीडियो में जानेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा बेल आइकन के साथ, मेरी हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचेगी। गार्डन की थोड़ी पौधे भी मैं आप सबको दिखा देती हूँ। ये मेरे पास इंडोर प्लांट है, तो आप देख सकते हो ये अभी बारिश हो रही है हमारे यहाँ पे, तो बहुत ही इनके पत्ते स्वस्थ है और हेल्दी भी हैं, साफ़ हो गए हैं जितने भी धूल मिट्टी थे। ये मेरे नाचते डोलते प्लांटर में बनाई थी स्प्राइट बोतल से, इस पर मैंने कोलियस लगा दिया और इसमें जो मैं सदाबहार लगाई थी तो इस वाले पॉली बैग में मैं लगा दी। तो आप देख सकते हो मेरे गार्डन में कितने बेकार चीज़ों में सारे पौधे लगे हुए हैं, जो ख़राब वेस्ट समझ कर कचरे डब्बे में फेंक देते, उसी सब में मेरे पौधे लगे हुए हैं और वो भी सब हेल्दी हैं, ग्रो हो रहे हैं। किसी में फूल है, किसी में फूल नहीं है, बट मेरे यहाँ पे पौधे सारे हेल्दी हैं और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहे मेरे गार्डन में और हरियाली भी है। तो जब भी हमारे यहाँ पे मैं पीछे आती हूँ तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। कुछ लोग बोलते हैं जंगल लुक है, बट मुझे ऐसा नहीं लगता है क्योंकि मुझे पौधे बहुत पसंद है। मैं पौधे को बहुत ही ज़्यादा प्यार करती हूँ। जो उस नज़र से देखते हैं तो उन्हें ऐसा लगता है, पर मुझे ये बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो यहाँ पे कृष्ण कमल भी है। तो आप सभी को मैंने ये वीडियो शेयर किया था कि कम मिट्टी और हम किचन के कचड़े से कैसे ज़्यादा मिट्टी बना सकते हैं। तो आप सभी ने इस वीडियो को बहुत ही देखा और बहुत ही ज़्यादा पसंद भी किया है। बारह दिन पहले मैं ये वीडियो आप सबके साथ शेयर की थी, जैसे थोड़ी सी सिर्फ मिट्टी लगती है और हमारे किचन के जितने भी सब्जी है वो लगते हैं। इसी वीडियो में मैं ये भी बताई थी कि कितने दिन में ये सड़ गल जाएंगे तब जाकर हम पौधे लगा सकते हैं। तो मैं एक महीना बोली थी दोस्तों, एक महीना से पहले ये मेरे डीकम्पोस्ट हो चुके हैं, सड़ गल गए हैं। मैं आप सबको ज़रूर दिखाऊंगी इसी वीडियो में कितने ब्लैक हो गए हैं और कितनी अच्छी तरह से मेरी मिट्टी रेडी हो चुकी है। तो हम बिना खाद के ही हम पौधे ग्रो कर सकते हैं और प्लांट में फूल ही फूल पा सकते हैं। तो आपको मैं ज़रूर दिखाऊंगी। और इस वीडियो में मैं कुछ कटिंग भी लगाई थी, वो कटिंग लग चुकी है। उसी प्लांट को इसी पॉट में रिपोर्ट करके मैं आप सबको दिखाऊंगी कि मैं थोड़ी भी खाद ऐड करने वाली नहीं हूँ, क्योंकि मुझे इसमें पहले से ही खाद मिल गए, हमारे किचन से ही मिल गए हैं। आपके पास अगर खाद नहीं है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि आप सभी को पता है कि किसी के पास खाद नहीं होती है तो हमारे किचन से ही खाद निकलते हैं और पौधे आप लगा सकते हो।
मुझे फॉलो करें और आप पौधे लगाएँ। तो ये आप सभी ने देखा और ये देखिए, ये वही पॉट है, वही मिट्टी है। तो आप सबको मैं दिखा रही हूँ, ये देखिए कितने सड़ गल गए हैं, ब्लैक हो गए हैं। आप देख सकते हो मैं केले के छिलके डाली थी, आप सभी के सामने ये रिजल्ट है, बारह दिन के बाद का है। और ये केले के छिलके में बहुत ही ऐसे पोषक तत्व होते हैं, बहुत सारे ऐसे विटामिन पाए जाते हैं जो हमारे पौधे के लिए बहुत ही हेल्पफुल हैं। तो आप अगर इस केले के छिलके पे अपने पौधे ग्रो करोगे तो बहुत ही हेल्दी ग्रो होंगे और फूलों से प्लांट आपके भर जाएँगे। तो खाद वाद की ज़रूरत नहीं है। हम अगर देखें हमारे किचन से ही, हमारे घर पे ही खाद निकल जाते हैं। बहुत लोग सोचते हैं खाद नहीं है, पर हम गार्डनिंग कैसे करें। आप सभी ने मेरी वीडियो पर देखा है, बिना खाद की भी मैं वीडियो बनाती हूँ और खाद की भी वीडियो बनाती हूँ, पर आप ये वीडियो देखकर जान गए होंगे। नीचे मैंने सब्जी के छिलके डाले थे, तो मैं ऊपर की मिट्टी इसलिए हटा रही क्योंकि मुझे इसमें प्लांट रिपोर्ट करना। Allamanda का जो पौधा है, ये देखिए फूल जो है, इसी प्लांट को रिपोर्ट करूँगी। और ये केले के छिलके जो मोटे वाले जो थे, ऊपर की जो रहती है ना टहनी, वो वाली है, तो वो अभी थोड़ी गलने में टाइम लगेगी, तो कोई दिक्कत नहीं है। और आप देख सकते हो मैं और थोड़ी सी केले के छिलके इसमें ऐड कर रही हूँ क्योंकि ये धीरे धीरे सड़ गल जाएंगे जब तक हमारे जड़ नीचे पहुँचेंगे और गल जाएंगे। तो मैं कभी भी केले के छिलके नहीं फेंकती या फिर हरी सब्जी नहीं फेंकती। मैं इस पे Allamanda का पौधा रिपोर्ट करने वाली हूँ दोस्तों। कटिंग से लगा हुआ है और अभी बहुत ही बेस्ट समय है, बहुत ही अच्छी समय है, बारिश हो रही है हर जगह। आपने अगर नहीं लगाया कटिंग तो फटाफट से लगा ले। ये जो Allamanda है ये बुश है, जैसे कि ये हमारे प्लांट के जैसे रहते हैं। और एक मेरे पास वैरायटी है, दो वैरायटी है, एक है वाइन और एक है जो लंबी लंबी टहनी हो जाती है, पर ये आपके पौधे के जैसे रहेंगे, ट्री के जैसे, जैसे कि हमारे टिकोमा का प्लांट और जैसे कुंदे का प्लांट, गुलाब का प्लांट जिस तरह से रहते हैं हाइट में छोटे, बिल्कुल उसी तरह से रहेंगे। और इसमें येलो कलर के बंचेस में फ्लावरिंग होती है, बड़े बड़े साइज़ के, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। और आपने देखा मैंने इसमें मिट्टी मिट्टी ऐड की, ऐड मिट्टी तो मेरी पहले से ही थी, पर मैंने इसमें खाद कुछ नहीं डाला है, हमारे किचन से ही निकले हुए वो सब मैं डाली। और हमारी मिट्टी सॉफ्ट है, बालू थोड़ी सी मिली हुई थी मेरे मिट्टी में पहले से ही, तो आप मिट्टी सॉफ्ट बनाएं, पर अगर आपके पास खाद नहीं है तो आप इसी तरह से रिपोर्ट कर सकते हो। और आप सभी ने देखा मैं इसमें पौधे लगा दी, इनके जड़ भी बहुत अच्छे बने हुए थे। इतनी थोड़ी सी मैं खाली रख रही हूँ इसलिए क्योंकि हमें नेक्स्ट टाइम गुड़ाई उड़ाई करके पानी देना होगा और अगर हम खाद ऊपर से दे सकते हैं तो इसलिए मैंने थोड़ी सी खाली रखा। अगर आप भी पौधे रिपोर्ट करते हो तो थोड़ी सी खाली रखें, एक दो इंच, या फिर आप पूरे भर भी सकते हो क्योंकि ये नीचे डिकम्पोस्ट होकर और नीचे मिट्टी दब जाएंगे, क्योंकि हमने यहाँ पे और नीचे केले के छिलके डाले हैं। पौधे लगाने के बाद हमें पानी दे देना है और मैं इसे धूप में शिफ्ट कर दूंगी क्योंकि अभी हमारे यहाँ पे कंटिन्यू बारिश ही हो जा रही है, तो धूप में रखना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों मेरी वीडियो कैसी लगी और पानी हमेशा चेक करके दे और हमें इसे दिन भर की धूप में रखना है, तब जाकर हमारे पौधे में फूल आएंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।